ओके, इमेजिन करो आप एक रेस में हो, फिनिश लाइन तक पहुँच चुके हो और बस पहुँचते पहुँचते आप आउट हो गए, आप स्लिप कर गए। बहुत बुरा लगता है ना। अब ये बुरा किसी भी अभ्यर्थी के साथ नहीं होना चाहिए कि वो एग्जाम क्वालिफाई कर जाए और वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर हो जाए। तो ये वीडियो आप ध्यान से सुन लीजिए। नमस्ते, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार टीचर्स अड्डा पे। मेरा नाम है निधि अरोरा एंड आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बिहार शिक्षक भर्ती TRE 4.0 की आने वाली सबसे बड़ी भर्ती के बारे में। ये सबसे बड़ी भर्ती मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि 1.0 में आपके पद तो सबसे ज्यादा थे 1,70,000, लेकिन उसमें छठी से आठवीं वर्ग नहीं था। तो यहाँ पे अब छठी से आठवीं आपको वर्ग भी मिलेगा। तो ऑलमोस्ट सबसे ज्यादा पदों पर यह भर्ती आने वाली है और इन पदों को ढंग से फिल करना हमारा कर्तव्य है। ये पद सारे ढंग से फिल हो पाए इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि आपके इस notification पर हर वो स्टूडेंट जो किसी भी वर्ग या किसी भी विषय के लिए अप्लाई करना चाहता है उसका Subject Combination क्या रहेगा। हर राज्य में एक लिस्ट निकलती है, अगर कोई स्टूडेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से बाहर हो जाता है तो उसके पीछे कारण क्या है। So one of the prominent reasons होते हैं उसके, उसको डॉक्यूमेंट की समझ ही नहीं है, फॉर्म फिलिंग के टाइम पे उसने कुछ गलती कर दी या Subject Combination को समझ नहीं पाया, eligibility पूरी नहीं करी है, क्वालिफिकेशंस पूरी नहीं है। तो उसी को इरेडिकेट करते हुए, उसी को मिनिमाइज करते हुए ये सेशन समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे पहले कि Subject Combination होता क्या है। यहाँ पर मेरे पास चार वर्ग हैं बिहार शिक्षक भर्ती के, पहली से पांचवी, छठी से आठवीं, नौवीं, दसवीं एंड ग्यारहवीं, बारहवीं। इन सभी पर eligibility, बेसिक एलिजिबिलिटीज मैं डिस्कस कर चुकी हूँ कि कौन-कौन कैसे कैसे एलिजिबल है। चैनल पर आपको वीडियोस मिल जाएँगी। <coughs> क्या नहीं पता है आप लोगों को कि ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन आखिर किन किन सब्जेक्ट से किया जाए उस पर्टिकुलर वर्ग और सब्जेक्ट के लिए कि हम एलिजिबल हो पाए। तो इस नीचे वाले की डिस्क्रिप्शन को हम अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं वर्ग छठी से आठवीं की। छठी से आठवीं में आपके जो Subject Combination है, सब्जेक्ट्स आपको दिए जाते हैं इसमें maths plus science, social science and languages. Languages अलग अलग प्रकार की है, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई भी एक लैंग्वेज चलेगी। हिंदी पे अलग भर्ती मिलेगी, इंग्लिश पे अलग, संस्कृत पे अलग, उर्दू पे अलग, ठीक है। अब इन सभी सब्जेक्ट्स में क्या क्या कॉम्बिनेशन बनता है, शुरुआत करते हैं मैथ्स प्लस साइंस से। मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके पास कोई भी दो सब्जेक्ट्स अगर अपनी ग्रेजुएशन में है इन चारों में से, तो आप मैथ्स प्लस साइंस कैटेगरी के लिए एलिजिबल हो सिक्स टू एट वर्ग के लिए। अगर आपके पास सोशल साइंस वर्ग के लिए आपको अप्लाई करना है तो history, geography, political science, philosophy, economics, commerce, home science, psychology and sociology, इन सभी में से कोई भी दो सब्जेक्ट्स का आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो और आप सोशल साइंस पोस्ट्स के लिए एलिजिबल हो आने वाली भर्ती में, ठीक है। तो बिहार में आपका जो ग्रेजुएशन है वो दो लेवल पर है, मतलब दो तरीके से है। एक तो आपकी ऑनर्स डिग्री है, दूसरी सब्सिडरी डिग्री है। सब्सिडरी डिग्री में जैसे आपका प्रोग्राम डिग्री आ जाता है, तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी उस ग्रेजुएट डिग्री में ही स्पेशलाइजेशन हो, कोई भी आप कॉम्बिनेशन बना पा रहे हो तो उस पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए आप एलिजिबल हो। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ लैंग्वेज, तो लैंग्वेज में सबसे बड़ी खासियत यह है कि हिंदी लैंग्वेज से या तो आपके पास ऑनर्स डिग्री हो ग्रेजुएशन की, या फिर सब्सिडरी डिग्री हो, कोई भी डिग्री चलेगी, यहाँ पे आप इक्वली एलिजिबल हो। Same goes for English, same goes for Sanskrit, same goes for Urdu. तो यहाँ पे सबसे बड़ी फायदे की बात लैंग्वेज में ये है कि अगर कोई स्टूडेंट सोशल साइंस का है, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट अकोमोडेट करता है और उसने अपने ग्रेजुएशन में इंग्लिश पढ़ लिया, ठीक है, तो वो इधर भी अप्लाई कर पाएगा और इधर भी लैंग्वेज में भी अप्लाई कर पाएगा, दोनों ही कैटेगरीज में एलिजिबल है। मेरे ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये डाउट्स लेकर आते हैं और जो अप्लाई भी करने वाले हैं दोनों ही पोस्ट पर। तो किसी ना किसी एक पोस्ट में आपका एग्जाम निकल गया तो आपकी एक सिक्योर हो गई है सीट और आपकी नौकरी लग गई है वर्ग छठी से आठवीं में, है ना। तो ये सबसे बड़ा आपका फैक्टर है। एंड एक और बात बता देती हूँ कि लैंग्वेजेस की पोस्ट पर नंबर ऑफ जो वैकेंसीज हैं, पद हैं, वो भी कंपैरेटिवली आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे chances of getting selected are higher. एक और बात बता देती हूँ, ये जितने भी सब्जेक्ट्स मैंने आपको बताए उसमें आपका जो ग्रेजुएशन है उनमें से किसी भी सब्जेक्ट पे ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। हैविंग सेड that, यहाँ पर एज रिलैक्स, एज नहीं, क्वालिफिकेशन रिलैक्सेशन आपको मिलता है 5% का। किसको मिलता है? रिजर्व कैटेगरी को, S C, S T, E B C, O B C and P W D category को। तो 50% जनरल कैटेगरी वालों को क्वालिफाई करना है 50% से एंड 45% मार्क्स से क्वालिफाई करना है रिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स को ग्रेजुएट डिग्री में। बात कर लेते हैं वर्ग नौवीं से दसवीं की। इसमें Subject Combinations आपके कई सारे हैं। मैं शुरुआत करती हूँ मैथ्स से। अगर नौवीं दसवीं वर्ग में आप मैथ्स सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पास मैथ्स तो होना ही चाहिए, उसके साथ साथ physics, electronics, computer science, chemistry, statistics में से कोई दो सब्जेक्ट्स हो सकते हैं आपके ग्रेजुएशन में। मैथ्स के साथ इन चॉइसेस में से कोई दो, दो सब्जेक्ट्स, या फिर मैथ्स के साथ आपका बीटेक हो सकता है। तो ये दोनों ही टाइप से आपकी जो eligibility है वो संपूर्ण होती है। जो स्टूडेंट साइंस कैटेगरी में अप्लाई करना चाहता है, साइंस टीजीटी या साइंस नौवीं दसवीं वर्ग के लिए, उसके पास जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री ये तीनों ही सब्जेक्ट्स होने चाहिए। तो यहाँ पे स्लैश नहीं लगा हुआ, कॉमा लगा हुआ है। जूलॉजी, बॉटनी एंड केमिस्ट्री ये सब्जेक्ट्स होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में, तब जाकर आप साइंस वर्ग के लिए एलिजिबल होगे। या फिर अगर ये नहीं है तो आपकी इंजीनियरिंग अगर साइंस में स्पेशलाइज्ड है तो वो उस पोस्ट के लिए तब आप एलिजिबल हो। या फिर अगर आपके पास जूलॉजी और बॉटनी जैसे सब्जेक्ट्स नहीं है, कोई प्रोग्राम कोर्स है, तो बायोटेक्नोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स भी इक्विवेलेंट रहेंगे, समकक्ष रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं लैंग्वेज की। लैंग्वेज में यहाँ पे फिर से आपको एक रिलैक्सेशन मिलता है सिक्स टू एट्थ के जैसे, कि आपका ग्रेजुएट उस पर्टिकुलर लैंग्वेज के ऑनर्स डिग्री में भी हो सकता है और सब्सिडरी डिग्री में भी हो सकता है। तो नाइन टेंथ में अगेन एक और एडवांटेज, चाहे आप हिंदी टीजीटी के लिए अप्लाई करो या इंग्लिश नौवीं दसवीं के लिए या संस्कृत या उर्दू या बांग्ला, मैथिली, अरबिक, फारसी, इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज आप चूज कर रहे हो, जिस भी लैंग्वेज के लिए आप अप्लाई करने जा रहे हो उसमें आपका ग्रेजुएट डिग्री हो, ठीक है, चाहे वो ऑनर्स से हो चाहे वो सब्सिडरी से हो, आपका एलिजिबल होगा। म्यूजिक में आप आपका ग्रेजुएट या उसका इक्विवेलेंट डिग्री किसी भी संस्थान, बोर्ड या फिर विश्वविद्यालय से है तो आप एलिजिबल हो। डांस, फाइन आर्ट्स के लिए भी यही सेम रूल अप्लाई होगा, ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट डिग्री हो आपकी। फिजिकल एजुकेशन के लिए आपका बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन या उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री है तो आप एलिजिबल होगे, और इसकी डिटेल डिस्कशन फिजिकल एजुकेशन की आपको चैनल पर भी मिल जाएगी। यहाँ पर इस तरीके से आप सब्जेक्ट बनाओगे। हैविंग सेड that, जितने भी सब्जेक्ट्स को चॉइसेस मैंने आपको बताई, ओवरऑल आपका ग्रेजुएशन में पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए तभी आप एलिजिबल माने जाओगे। और जो रिजर्व्ड कैटेगरी है उनका उनको एडिशनल पाँच परसेंट रिलैक्सेशन यहाँ पर भी मिलता है। बात कर लेते हैं हम अपने ग्यारहवीं बारहवीं वर्ग की, तो यहाँ पे भी Subject Combination बहुत सारे हैं। तो पुराना जो हमारा notification है उससे हम अपनी eligibility को इंश्योर कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे आप एक बात समझोगे, जो भी स्टूडेंट बॉटनी या जूलॉजी में अप्लाई करने जा रहा है फॉर इलेवन ट्वेल्थ वर्ग, तो उनके पास botany, zoology, life science, bio science, genetics, microbiology, biotechnology, molecular biology या प्लांट फिजियोलॉजी जैसे सब्जेक्ट हो सकते हैं अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में या मास्टर्स या उसके इक्विवेलेंट डिग्री में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फिजिक्स की। फिजिक्स में अप्लाई करने के लिए आपके पास मास्टर्स में या फिजिक्स हो या अप्लाइड फिजिक्स हो। केमिस्ट्री के लिए आपके पास कोर्सेज या तो केमिस्ट्री हो या फिर बायोकेमिस्ट्री हो। मैथ्स के लिए मैथ्स हो या अप्लाइड मैथ्स हो मास्टर्स में। इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी के लिए एज सच अलग से कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को ड्राफ्ट करके नहीं दिया हुआ था, बट आप ये मान करके चलो कि इसमें भी स्पेशलाइज इसी सब्जेक्ट में मास्टर्स की रिक्वायरमेंट होगी। Same goes for home science also. अगर मैं बात करूं म्यूजिक की, तो अगेन पोस्ट ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री आपकी होनी चाहिए म्यूजिक में। फिलोसॉफी, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी में भी यही चीज़ मेंशनिंग की गई है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ accountancy, business studies and entrepreneurship की, तो ये कॉमर्स, वाणिज्य के सब्जेक्ट्स हैं, तो आपका एम कॉम होना चाहिए, मास्टर्स ऑफ कॉमर्स होना चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए? अगर आपके पास मास्टर्स इन कॉमर्स अप्लाइड है तो आप एलिजिबल नहीं हो, और अगर आपके पास बिजनेस इकोनॉमिक्स है तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। समझ गए? सिर्फ मास्टर्स ऑफ कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स ही इन सब्जेक्ट्स के लिए, इन पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं हम अपने कंप्यूटर साइंस की, तो कंप्यूटर साइंस में आपका बीटेक डिग्री, या फिर उसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री हो, बीटेक डिग्री आपका कंप्यूटर साइंस में भी हो सकता है, आईटी में भी हो सकता है, या फिर कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा हो कंप्यूटर साइंस के अराउंड, तब आप एलिजिबल होगे। और इसका भी डिटेल notification आपको चैनल पर मिल जाएगा, डिटेल you know discussion मिल जाएगा, क्योंकि कंप्यूटर साइंस की पोस्ट पर इस बार बहुत ज़्यादा पद आने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं लैंग्वेजेस की। यहाँ पे इतनी सारी लैंग्वेजेस हैं एंड हर लैंग्वेज के लिए अलग अलग पद पदों पर भर्ती आने वाली है, ठीक है। तो अरबिक, बांग्ला, भोजपुरी, इंग्लिश, हिंदी, मगही, मैथिली, पाली, फारसी, संस्कृत, उर्दू, प्राकृत या कोई भी भाषा है, अगर आप भाषा को चूज कर रहे हो ग्यारहवीं बारहवीं वर्ग में, तो आपका उस पर्टिकुलर भाषा में मास्टर्स डिग्री या उसकी इक्विवेलेंट कोई डिग्री होना चाहिए, ठीक है, तभी आप एलिजिबल होगे। यहाँ पर भी सेम eligibility क्राइटेरिया या क्वालिफिकेशन मार्क्स अप्लाई होंगे, क्वालिफाइंग मार्क्स 50% रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए एंड 45% रिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो ये मैंने आपको अभी पुराने notification से बताया। मैं आपको बता देती हूँ कि अपनी eligibility, अपने क्वालिफिकेशन और अपने Subject Combination को सशक्त करने के बाद, अपनी नियमावली को समझने के बाद, जो कि इतनी कॉम्प्लिकेटेड होती है उसको आसान बनाने के बाद, अगर यहाँ तक आपको ये वीडियो समझ में आ गई है तो आपको एक बात समझ लेना है कि आज और अभी से आपको तैयारी करनी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती अपने एग्जामिनेशन में ज़्यादा टाइम नहीं लगाता है। कब तक होने वाला है इसका एग्जाम? अभी जितना भी प्रोसेस चल रहा है TRE 3.0 के कंप्लीशन के बाद ही सारे पदों की कैलकुलेशन हो जाएगी। दिसंबर एंड में आपको TRE 4.0 का notification मिल जाएगा। इस बार सिक्स टू एट कैटेगरी में सीटेट दिसंबर वाले स्टूडेंट्स भी एलिजिबल हो सकते हैं। नंबर ऑफ ये जो एप्लीकेंट्स है वो बढ़ेंगे, कंपटीशन बढ़ेगा। सीटेट जुलाई वाले भी वेट कर रहे हैं। इस बार आपको एप्लीकेंट्स मिलेंगे जो Bihar STET paper one, paper two freshly qualified candidates हैं। अब बिहार एस्टेट में भी अगर आपके नाइन्टीज़ में मार्क्स आए हैं तो आपको ढंग से पढ़ने की जरूरत है, अगर आपके 120 प्लस मार्क्स आए हैं तो आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करने की जरूरत है। तो किसी भी प्रकार की प्रेपरेशन के लिए, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के लिए और रिसोर्सेज को अवेल करने के लिए आज आप हमारे साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि हमने अपने बैचेस को लॉन्च कर दिया है 25 नवंबर से। अब इन बैचेस पर जो भी आपको डिटेल्ड ओरिएंटेशन चाहिए, आपको अपने एग्जाम रिलेटेड डिटेल्स चाहिए, तो वो जानने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। हमारे बैच में जुड़ने के लिए नीचे नंबर पे कॉल कर सकते हो। एंड जो बैचेस हमारे आ चुके हैं, paper one, part one, part two and part three, तीनों ही पार्ट्स के लिए हर वर्ग और हर विषय के लिए आप उनकी आज से तैयारी शुरू कर सकते हो। मेरी क्लास आपके साथ होने वाली है दो बजे Adda247 एप्लीकेशन पर, जिसको अगेन आप डाउनलोड कर सकते हो नीचे दिए गए लिंक से। और किसी भी बैच में जुड़ने के लिए ये डिस्काउंटेड कूपन कोड लगा सकते हो वाई चार सौ उनचास। मैं आपको मिलूंगी अपने बैचेस में और अपनी रेगुलर क्लासेस में। ऑल द वेरी बेस्ट। और ऐसी जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। कोई और आपकी रिक्वायरमेंट हो, कोई और Subject Combination आपको जानना हो तो अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।